नमस्कार, सभी 11th क्लास के छात्र छात्राओं का मैं सर वापस पुनः स्वागत करता हूँ अपने इस क्लास में। और हम पढ़ रहे थे मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा Namak ka daroga जो पाठ है उसको, और एक अच्छी लंबी कहानी है लेकिन बहुत मज़ेदार और एक संदेश पर कहानी है। इसमें देखा जाए तो कि भ्रष्टाचार के ऊपर ये पाठ लिखा गया है। तो हमने अब तक देखा है कि जो आलोपीदीन है वो क्या करते हैं, बंशीधर के घर आते हैं और उनसे कुछ अनुनय विनय करते हैं और अपने पिछली बात को भूलकर कुछ और करने की बात कर रहे हैं। तो अब वो मतलब जब केस जो अदालत में था वो बरी हो गए हैं, सब जो कार्य है वो पंडित आलोपीदीन के मर्जी अनुसार हो गए हैं, ठीक है। लेकिन अब बंशीधर से वो क्या चाहते हैं, तो अब यहाँ पे बहुत ही एक सरप्राइज वाला मजेदार किस्सा होने वाला है, तो उसको ध्यानपूर्वक पढ़ना है। इसमें से प्रश्न जो आए उनको उत्तर देना हमारे को, ठीक है। तो देखिए जो हमारे ये पंडित आलोपीदीन थे वो प्रार्थना करते हैं किनसे, बंशीधर से। अब बंशीधर क्या बोलते हैं, देखिए यहाँ पे मिलते हैं हम इसमें <clears throat> दे रखा है इसमें कि बंशीधर बोले कि मैं किस योग्य हूँ, किंतु जो कुछ सेवा मुझसे हो सकती है उसमें त्रुटि न होगी। आलोपीदीन ने एक स्टाम्प लगा हुआ पत्र निकाला। स्टाम्प यानी कि जो मोहर लगी हुई थी, स्टाम्प पेपर जानते हैं ना आप, बात करते हैं उसकी, और उसे बंशीधर के सामने रख कर दिया। आलोपीदीन ने एक स्टाम्प लगा पेपर निकाला, पत्र निकाला और उसको बंशीधर जी के सामने रख कर बोले, इस पद को स्वीकार कीजिए और अपने हस्ताक्षर कर दीजिए। मैं ब्राह्मण हूँ, जब तक यह सवाल पूरा न कीजिएगा द्वार से न हटूंगा। तो ये एक अच्छी आपको बात बता दूं कि जो सरकारी डिपार्टमेंट से जो Namak ka daroga पद था उससे उन्हें मुअत्तल कर दिया था। अब एक बड़े व्यक्ति पे लालच लगाने चक्कर में, क्योंकि सबूत उनके खिलाफ भाई उनसे मिले ही नहीं ऐसे। अब जो बंशीधर घर बैठे, तो ऐसे में क्या हुआ कि पंडित आलोपीदीन क्या करते हैं कि उन्हें देख, उन्होंने क्या सोचा कि एक ऐसा व्यक्ति जो इतनी बड़ी रिश्वत को भी स्वीकार नहीं कर रहा, तो इसका मतलब क्या है, सच्चा ईमानदार है। और ऐसा ईमानदार व्यक्ति तो अगर मान लो ठीक है ये वहां से तो हट गए, लेकिन इस व्यक्ति को अगर मैं अपने जो मेरा बिजनेस है, अपना जो कारखाना है या नमक का जो भी है, उसमें अगर किसी पद पर रख लेता हूँ तो मेरे लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एक भावुक और एक सज्जन और यूँ कहें ईमानदार व्यक्ति है। तो उसकी ईमानदारी के कारण से क्या करते हैं, वो इसके घर आते हैं और आलोपीदीन ने एक स्टाम्प लगा पेपर निकाला। उस पेपर पे क्या था, नियुक्ति पत्र था, किसका, बंशीधर को अपने यानी कि भाई क्या कहता है कि नौकरी देने के लिए इस पद को स्वीकार कीजिए, यानी कि उसके अपने या या फिर मुनीम या कोई बड़े पद पर रखना चाहते हैं और कह दे कि अपने हस्ताक्षर कर दीजिए। अच्छा, थोड़ी व्याकरण की बात कर ले, बता दूं कि ये जो हस्ताक्षर शब्द है ना, ये बहुवचन है, ठीक है, ध्यान रखना। मैंने अपने हस्ताक्षर कर दिए हैं, आप भी अपने हस्ताक्षर कर दीजिए, तो हस्ताक्षर क्या है, अपने भी बहुवचन है, ध्यान रखना है।
ठीक है, ऐसा नहीं कि मैंने अपना हस्ताक्षर कर दिया है, दिया नहीं आएगा, दिए हैं, ये आएगा। ठीक है, तो हस्ताक्षर कर दीजिए बोल रहे हैं, मैं ब्राह्मण हूँ। या ब्राह्मण का मतलब ये है कि मैं आपके दर पे आया हूँ, आपके द्वार पे आया हूँ, तो मैं एक ब्राह्मण हूँ, और ब्राह्मण को जब तक उसकी भिक्षा या उसका आत्मिक संतुष्टि जब तक हो जाता नहीं है, तो ये जब तक ये सवाल पूरा नहीं कीजिएगा द्वार से न हटूँगा। मुंशी बंसीधर ने कागज को पढ़ा तो कृतज्ञता से आंखों में आंसू भर आए। कृतज्ञता आप जानते हो ना कि जैसे एक होता है कृतघन, एक होता है कृतज्ञता। के ऊपर किए हुए उपकार को मानने वाला तो कृतज्ञ होता है और नहीं मानने वाला कृतघन होता है। तो मुंशी बंसीधर ने उस कागज को पढ़ा तो कृतज्ञता से आंखों में आंसू भर आए। कैसे आए? क्योंकि पंडित आलोपीदीन ने उनको अपनी सारी जायदाद का स्थायी मैनेजर नियुक्त किया था। यानी कि पंडित आलोपीदीन की जितनी भी जायदाद थी, रुपया पैसा धन संपदा थी, उस पूरी का स्थायी परमानेंट मैनेजर बनाने की सोच ली। किसने? पंडित आलोपीदीन ने। किसको मैनेजर बनाना है? बंसीधर को, जो पहले क्या थे, एक दरोगा थे, और इसी दरोगा ने उनको अदालत तक वो घसीट कर लाए थे, यानी कि उनको बेइज्जती के साथ वहाँ पे लेके आए थे, बदनाम किया था, है ना। अब उसी व्यक्ति ने इनको अपना एक मैनेजर बनाने की सोची, तो इस बात से वो कृतज्ञ हो गए हैं और उनकी आंखों में आंसू आ गए कि मैंने इस व्यक्ति के साथ कितना बड़ा वो किया है, ठीक है भाई, इनको रोका और हमेशा इनका जैसे कि रास्ते में रोड़ा बना, लेकिन ये व्यक्ति मुझे इतना बड़ा पद दे अपनी पूरी जायदाद का मुझे मैनेजर बना रहे हैं, तो ये एक भाई बड़ा इंसान है, कृतज्ञ हो गए हैं बंसीधर से, और कृतज्ञता से उनकी आंखों में आंसू आए थे। चलिए आगे बात करते हैं। छह हजार वार्षिक वेतन के अतिरिक्त रोजाना खर्च अलग। अब ये आप सोचेंगे भी छह हजार रुपए, लेकिन ये आज की बात नहीं है, ये उस जमाने की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो छह हजार रुपये वार्षिक वेतन के अतिरिक्त रोजाना खर्च अलग मिलेगा। सवारी के लिए घोड़े, रहने को बंगला, नौकर चाकर मुफ्त। कंपित स्वर में बोले पंडित जी कि मुझमें इतनी सामर्थ्य नहीं है कि आप ही उदारता की प्रशंसा कर सकूं, किंतु मैं ऐसे उच्च पद के योग्य नहीं हूं। क्योंकि आप जानते हैं कि भाई कहीं ना कहीं एक आत्मिक यानी कि उनके मन में कोई ना कोई शंका भी हो सकती है कि भाई इतना बड़ा व्यक्ति है और मैंने इनके साथ में ऐसा किया है दुर्व्यवहार के, लेकिन हो सके ये मुझे लालच देखकर कुछ और अब करना चाह रहे हों, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था, ये बात सच्चाई थी। तो ये देखिए क्या क्या मिला है, इसमें प्रश्न आ सकता है, ध्यान दें कि उनको छह हजार रुपये तो वार्षिक वेतन मिलेगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि भाई पाँच सौ रुपये पर मंथ हो गया है, बारह छः की साठ बोलते हैं ना, से बारह पाँच साठ, तो ये देखिए पाँच सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से भाई बारह महीने के छः हजार रुपये हो जाते हैं, तो छः हजार रुपये वार्षिक वेतन और उसके साथ में अलग से रोजाना खर्चा मिलेगा जो अलग, और उसको आने जाने के लिए घोड़े मिलेंगे और रहने के लिए बंगला दिया जाएगा और नौकर चाकर की सेवा दी जाएगी। इतना सारा सामान तो एक उच्च पद अधिकारी को नहीं मिलता है। तो ये कब कब आते स्वर में जो पंडित बोले कि मुझमें, बंसीधर जी बोलते हैं कि मुझमें इतनी सामर्थ्य नहीं कि आपकी उदारता की प्रशंसा कर सकूं, किंतु मैं ऐसे उच्च पद के योग्य नहीं हूं। अलोपीदीन हंसकर बोले, मुझे इस समय एक अयोग्य मनुष्य की ही ज़रूरत है। को समझे आप? ये देखिए, बड़े जो लोग होते हैं ना, वो हर बात का कोई ना कोई मतलब निकालते हैं। कैसे? जब बंसीधर ने कहा कि मैं इस पद के योग्य नहीं हूँ, ठीक है, तो क्या कहा कि अलोपीदीन हंसकर बोले कि मुझे इस समय एक अयोग्य मनुष्य की ही ज़रूरत है, ठीक है। बंसीधर ने ये गंभीर भाव से कहा, मैं यो मैं आपका दास हूँ। तो उसने कहा कि ठीक है भाई, क्योंकि बंसीधर ने कह दिया कि मैं इस पद के योग्य नहीं हूँ, तो बोला ठीक है, तो योग्य नहीं तो अयोग्य तो है ना, तो मुझे तो अयोग्य की ज़रूरत है, कुल मिलाकर उसे ले जाना चाहते हैं। तो बंसीधर ने गंभीर भाव से कहा कि यों तो मैं आपका दास हूँ, आप जैसे कीर्तिवान। ये देखिए प्रश्न आ सकता है, इसमें कौन सी प्रत्यय है? इसमें वान प्रत्यय है, गाड़ीवान, कीर्तिवान, साईवान से बोलते हैं ना, तो इसमें क्या है, कीर्तिवान शब्द में वान प्रत्यय है, ध्यान रखना। कीर्तिवान सज्जन पुरुष की सेवा करना मेरे लिए सौभाग्य की बात है, किंतु मुझमें न विद्या है, न बुद्धि है, न वह स्वभाव है जो इन त्रुटियों की पूर्ति कर देता है। ऐसे महान कार्य के लिए एक बड़े मर्मज्ञ अनुभवी मनुष्य की ज़रूरत है। यानी अपनी ये सरलता प्रस्तुत कर रहे हैं कौन? बंसीधर जी। आलोपीदीन ने कलमदान से कलम निकाली। किसने? पंडित अलोपीदीन ने कलमदान, एक गुलदस्ता रखा था टेबल पर, उस पर कलम रखी, खूब सारे पेन रखते हैं आजकल भी हम रखते हैं। कलमदान से कलम निकाली और उसे बंसीधर के सामने देकर बोले, न मुझमें विद्वता की चाह है, न अनुभव की, न मर्मज्ञता की, न कार्य कुशलता की। इन गुणों के महत्व का परिचय खूब पा चुका हूँ। प्रश्न आज कहाँ पा चुके थे? तो पहले इनसे भाई सामना हो चुका था, तो भाई सच्चाई सामने आ गई थी, भी सब कुछ जानता है। लेकिन तो इनकी बड़प्पन है कि भाई विद्वता नहीं बता रहे अपना, या देखिए नहीं मेरी विद्या नहीं है, बुद्धि नहीं है, न स्वभाव है, त्रुटियाँ कर सकता हूँ तो है ना। तो वो कह रहे कि मुझको विद्वता नहीं चाहिए, ज्ञान विद्वान नहीं चाहिए, तो अनुभव भी नहीं चाहिए, मर्मज्ञता भी नहीं चाहिए और कार्य कुशलता की भी ज़रूरत नहीं है मेरे को। तो इन गुणों का मैं पहले परिचय ले चुका हूँ, ठीक है। अब सौभाग्य और सुअवसर ने, इसमें कौन सा उपसर्ग जानते हैं ना, इसमें सु अवसर, तो अवसर तो शब्द हो गया, सु के इसमें उपसर्ग है, पहले लगे उपसर्ग है। सुअवसर ने मुझे यह वह मोती दे दिया है जिसके सामने योग्यता विद्वता की चमक फीकी पड़ जाती है। यह कलम लीजिए, अधिक सोच विचार न कीजिए, दस्तखत, दस्तखत अपन बोलते हैं ना कि भाई साइन कर दीजिए, सिग्नेचर कर दीजिए, उसका Hindi क्या है, दस्तखत, ठीक है, दस्तखत कर दीजिए। परमात्मा से ही मेरी से यही प्रार्थना है कि वह आपको सदैव वही नदी के किनारे वाला बेमुरवत, यानी बिना डर के, बेमुरवत उदंड कठोर व धर्मनिष्ठ दरोगा दारोगा बनाए रखे। दारोगा ये पुलिस अधिकारी के रूप में होता है, एक व्यक्ति बड़ा पद होता है, ध्यान रखना, बनाए रखे। तो अब थोड़ा सा इसमें और शेष रह गया है, उसको भी हम पढ़ते हैं। देखिए आगे थोड़ा सा।
तो बंशीधर क्या करते हैं कि बंशीधर की आँखें डबडबा गई। आप जानते हो कि जो पुरुष होते हैं वो बहुत कम आँसू निकाल पाते, रोते नहीं हैं, लेकिन हिम्मत रखते हैं, लेकिन फिर भी कृतज्ञता के साथ में अफसोस में कि उनकी आँखों में आँसू आ जाते हैं। हृदय के संकुचित पात्र में इतना साहस न समा सका। भाई जो हृदय होता है उसमें हम कितने भाई दुख को सहन कर पाएँगे? तो क्या है कि दुख ज़्यादा हम सॉरी खुशी या दुख को या अफसोस को ज़्यादा संचित नहीं कर सकें। एक बार फिर पंडित जी की ओर भक्ति और श्रद्धा की दृष्टि से देखा और कांपते हुए हाथ में मैनेजरी के कागज पर हस्ताक्षर कर दिए। आलोपीदीन ने प्रफुल्लित होकर उन्हें गले लगा लिया। तो आप जानते कई बार क्या होता है कि अब देखिए इसमें दोनों चीजें आ गई हैं कि अपने जो बंशीधर हैं सच्चे अर्थों में तो वो ही इस कहानी के नायक होने चाहिए, क्योंकि बंशीधर ने अपना जो पद है, अपने जैसे भाई जो जीवन काल में पद की भी गरिमा को समझा, सच्चाई का साथ दिया, और उसके बाद में जब उन्होंने इस तरह का, क्योंकि उनके घर परिवार की जिम्मेदारियाँ थी और कई समस्या थी, समस्याओं से उनको निकाला तो कृतज्ञ हो गए और इनकी ईमानदारी को जांचना चाहते थे कौन, पंडित आलोपीदीन। तो इस प्रकार से ये हमारा एक पाठ था। तो प्यारे छात्र छात्रों, मुझे उम्मीद है कि पाठ की कहानी आपको समझ आई होगी और जहाँ जहाँ आपको लगता है कि ये शब्द डिफिकल्ट है, समझ में नहीं आ रहा, तो आप मुझे व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं, समझ सकते हैं। और मैं ये चाहता हूँ कि ये जो पाठ है आप भली भांति समझ कर और इस क्वेश्चन आपको आए वो कर लीजिए, नहीं आते तो फिर पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में अगले वीडियो में, ठीक है। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।